नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए 30 एमसीक्यू क्वेश्चंस लेकर आया हूं स्पोर्ट्स gk के। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का ये सेशन लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर आधारित है, क्वेश्चंस भी लेटेस्ट हैं। आप एग्जाम में आने वाले इन क्वेश्चंस का टेस्ट दीजिए। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा। अगर आपका स्कोर अच्छा आता है तो तैयारी अच्छी है, नहीं तो भगवान भरोसे। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। बीसीसीआई के वर्तमान सीईओ कौन है? क्या उत्तर होगा इस क्वेश्चन का, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बीसीसीआई के वर्तमान सीईओ हेमांग अमीन इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया ये रहा स्क्रीन पर। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2020 का खिताब किसने जीता, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये खिताब लुइस हैमिल्टन ने जीता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोमबाम, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर जी आकाश बने हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इससे पहले के quiz की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, लिंक पर क्लिक करके आप इससे पहले वाले वीडियोस भी देख सकते हैं जो कि अलग-अलग सब्जेक्ट्स के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष कौन है, बताइए। चलिए देखते हैं। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष इमरान ख्वाजा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इक्कीसवीं सदी के भारत के सबसे उपयोगी टेस्ट खिलाड़ी कौन बने हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इक्कीसवीं सदी के भारत के सबसे उपयोगी टेस्ट खिलाड़ी रविंद्र जडेजा हैं। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। राजस्थान क्रिकेट संघ के अध्यक्ष कौन हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राजस्थान क्रिकेट संघ के अध्यक्ष वैभव गहलोत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। आईसीसी के अध्यक्ष कौन है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर क्या है? इमरान ख्वाजा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। फिट इंडिया मूवमेंट कब शुरू हुआ, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो फिट इंडिया मूवमेंट अगस्त 2019 से शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बीसीसीआई चयन समिति के मुख्य चयनकर्ता कौन है? चलिए देखते हैं। तो बीसीसीआई चयन समिति के मुख्य चयनकर्ता सुनील जोशी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 किसने जीता बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महिला T twenty world cup 2020 Australia ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। रणजी ट्रॉफी कितने ओवर का होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रणजी ट्रॉफी 90 ओवर का होता है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। रणजी ट्रॉफी 2020 किसने जीती बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2020 की रणजी सौराष्ट्र ने जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहां होगा? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में सीजीपीएससी जो परीक्षा हुई थी उसके जनरल स्टडीज पार्ट वन में ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर है बीजिंग चीन, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, सारे क्वेश्चंस बहुत उपयोगी हैं, अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एशियाई युवा पैरा खेल 2021 की मेजबानी कौन देश करेगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। एशियाई युवा पैरा खेल 2021 की मेजबानी बहरीन करेगा, राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। फीफा रैंकिंग 2020 में भारत का स्थान क्या है बतलाइए। तो फीफा रैंकिंग 2020 में भारत का स्थान 108वां है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। 2022 में राष्ट्रमंडल खेल कहां पर होंगे बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2022 में राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम में होंगे, राइट आंसर हो जाएगा बर्मिंघम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जीएस लक्ष्मी ने किसमें इतिहास रचा है? क्या उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए? चलिए देखते हैं। तो जीएस लक्ष्मी वे पहली महिला आईसीसी मैच रेफरी बनी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा, इसमें इन्होंने इतिहास रचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया की सर्वाधिक कमाने वाली महिला खिलाड़ी कौन है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो दुनिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला खिलाड़ी जो है नाओमी ओसाका है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। सर्कल स्टाइल और स्टैंडर्ड स्टाइल किस खेल के दो प्रारूप हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सर्कल स्टाइल और स्टैंडर्ड स्टाइल ये जो है कबड्डी के दो प्रारूप हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय पैरालंपिक समिति पीसीआई का अध्यक्ष कौन है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय पैरालंपिक समिति जिसको पीसीआई बोलते हैं, इसके अध्यक्ष दीपा मलिक जी हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तीरंदाजी विश्व चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तीरंदाजी विश्व चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय महिला डोला बनर्जी हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाक बल्लेबाज उमर अकमल को भ्रष्टाचार के आरोप में कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यह प्रतिबंध लगा है तीन साल का। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विजडन पुरस्कार 2019 किसने जीता, बतलाइए, या किसे दिया गया। चलिए देखते हैं। तो विजडन पुरस्कार 2019 का बेन स्टोक को दिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ben Stokes. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कब होगा, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2021 का आयोजन 15 से 24 जुलाई 2022 के बीच होगा। Right answer option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी सर्बिया करेगा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कोपा कप किस खेल से संबंधित है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कोपा कप फुटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 कहां पर होंगे, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रमंडल खेल 2022 के बर्मिंघम में होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। 2022 फीफा विश्व कप में कितनी टीमें हिस्सा लेंगी, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो 2022 फीफा विश्व कप में जो है 32 टीमें हिस्सा लेंगी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 कहां होगा? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फीफा विश्व कप 2022 जो है ये होगा कतर में। अच्छा, फीफा की बात चल रही है, फुटबॉल से रिलेटेड है। एक होता है फीला, आपको बताना है फीला जो है संस्था वो किस गेम की संस्था है और फीला का फुल फॉर्म क्या है। कमेंट बॉक्स में अपना आंसर शेयर करिएगा। ये आपका स्पोर्ट्स सेशन था जो कि 30 क्वेश्चन मैंने पूछे आपसे, टॉप इंपॉर्टेंट। क्या स्कोर रहा आपका बताइए। दोस्तों चैनल पर पर डे लाइव क्लास होती है, ये लाइव क्लास का टाइम टेबल है। Early morning six o'clock general awareness होती है, रात में 8 से 9 एक घंटे के लिए साइंस की लाइव क्लास होती है। gk जीएस और करंट अफेयर्स के वन लाइनर्स बिना ऑप्शन के डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर का सेशन रात में सोने से पहले 10 से 11 चलता है। तो आप इन तीनों लाइव क्लास के लिए आ सकते हैं चैनल पर, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल पर। वीडियो को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको वीडियो बनाने के बाद जो अपलोडिंग होती है तो तुरंत नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि हमारी मेहनत आप ही जज कर सकते हो, यहाँ पर जज आप हो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो कैसा लगा वीडियो, हम आपके कमेंट का इंतजार कर रहे हैं, ज़रूर अपना कमेंट हमसे शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, मस्त रहिए। इससे पहले वाले क्विजेस की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, लिंक पर क्लिक करके आप वो भी देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।